जय मां तारा। अगर आप लोगों ने श्री बामाक्षेपा जी की पहले वाली जीवनी नहीं सुनी है तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप उसे अवश्य सुन लें। तो आइए हम आगे की जीवनी सुनते हैं। घर लौटकर डॉक्टर ने सुना कि उनकी कन्या की मृत्यु हो गई है। अब उन्हें यह बात समझ में आई कि उनके पारिवारिक दुर्दैव की बात अंतर्यामी छेपा को मालूम हो गई थी, इसलिए उनको इस प्रकार व्याकुल देखा गया था। स्वेच्छा में छेपा बाबा के दुर्वचन या उनके द्वारा प्रदत्त तारा माई के चरणामृत और शमशान की रज से कितने दुसाध्य रोगों से पीड़ित रोगी भले चंगे हो गए, यह कौन बता सकता है। मंदिर की सीढ़ियों पर बैठा हुआ एक मरणासन्न व्यक्ति जोर जोर से हाँफ रहा है और रो रहा है। छेपा उसके पास से गुजर रहे हैं। पूछा, क्यों जी, आनंदमयी के द्वार पर आकर इस प्रकार निरानंद क्यों? रोगी देवी का प्रसाद ग्रहण करने के लिए व्याकुल हो रहा था, किंतु पीड़ा से वह कातर था। प्रसाद ग्रहण करने में वह असमर्थ था। छेपा का हृदय द्रवित हो उठा। उस दिन उनके कर स्पर्श से मृत्यु पथ यात्री वह रोगी बिल्कुल चंगा हो गया और तारामाई का प्रसाद उसने भर पेट ग्रहण किया। स्वस्थ होने पर उसने बाबा से कहा, बाबा तुम क्यों साक्षात भगवान हो? तुम्हारी छाया पड़ते ही मेरी मृत्यु, मेरी मृत्यु यंत्रणा न मालूम कहां गायब हो गई। भगवान के छूने पर तुम साला खाने के लिए क्या इतना छटपट करता रहे? तुम्हारा सब कुछ समाप्त हो गया होता। मैं तो तारा माई के चरणों की धूल हूं। नंद छिपा का एक अनुगत भक्त था। उसके हाथ में घिनौना कुष्ठ रोग था, किंतु फिर भी वह बाबा की सेवा में लगा रहता था। बाबा के लिए पीने का जल लाने से लेकर उनके कुत्तों तक की देखभाल करना उसका काम था। एक बार एक भक्त ने प्रश्न किया, यह नंद तो जाति का डोम है और इसके सिवा कोढ़ी भी है, आप उसके हाथ का जल क्यों ग्रहण करते हैं? छेपा ने कहा, मैं उसके हाथ का जल ग्रहण करता हूं, यह मेरी इच्छा, इससे तुम सालों का क्या बिगड़ता है?
आश्चर्य की बात तो यह कि नंद के ऊपर यद्यपि बाबा का इतना स्नेह था, फिर भी वह उसे रोग मुक्त नहीं कर रहे थे। नंद ने भी इस संबंध में उन्हें कभी कुछ नहीं कहा। एक बार नंद का कुष्ठ रोग बहुत बढ़ गया। लगभग एक सप्ताह से वह तारापीठ के शमशान में नहीं आ रहा था। छेपा बाबा उसके लिए बहुत उद्विग्न हो उठे। कतिपय भक्तों ने बाबा से आग्रह किया, बाबा, नंद आपका इतना बड़ा अनुगत भक्त है, इस समय वो बड़ा कष्ट भोग रहा है, आपको उसे रोग मुक्त करना होगा। बाबा की अनुमति मिलने पर सब लोग नंद को ले आए। उसके सामने आते ही छेपा बाबा तीव्र स्वर में उसे फटकारने लगे, साला, पाप करते समय तो सब कुछ भूल जाता है, जैसा कर्म वैसा फल। तुम्हारा यह हाथ गलकर धीरे धीरे गिर जाएगा। करुणा में छिपा बाबा का यह कैसा कठोर व्यवहार। नंद फफक फफक कर रोने लगा। कुछ क्षणों के बाद ही महापुरुष का एक दूसरा ही रूप देखा गया। नंद को पास बुलाकर उसे अपनी छाती से लगा लिया। उसे सांत्वना देते हुए सस्नेह कहने लगे, अब से पाप पथ पर पांव नहीं रखना, केवल तारा माई का नाम लेते रहना। जाओ, तुम्हारा रोग दूर हो जाएगा। इस शमशान की धूल को रोज अपने दोनों हाथों में लगाना। नंद का कुष्ठ रोग एक महीने के अंदर ही अच्छा हो गया। वेलग्राम का निमाई बहुत दिनों से हर्निया रोग से पीड़ित था। एक ओर रोग की पीड़ा, दूसरी ओर भीषण दरिद्रता, जो किसी प्रकार का रोजगार नहीं कर सकता था, वह अपने परिवार का भरण पोषण कैसे करता। अंत में जब जीने की कोई आशा नहीं रह गई, उसने गले में फांसी लगाकर आत्महत्या करने का निश्चय किया। घोर अंधियारी रात। निमाई उस रात को तारापीठ शमशान के पास एक जंगल में आ पहुंचा। उसके हाथ में एक रस्सी थी। वहां बिल्कुल सुनसान था। एक पेड़ की डाल में रस्सी की फांसी लगाकर वह उससे झूल पड़ेगा। बिना ऐसा किए इस रोग की दुख पीड़ा से छुटकारा पाने का और कोई उपाय नहीं। गले में फांसी लगाने ही जा रहा था कि उसी समय एक हृदय को कपा देने वाली आवाज सुनाई पड़ी, तारा, तारा।
निमाई के हाथ से उसी क्षण फांसी की रस्सी गिर पड़ी। उसने देखा सामने में छेपा बाबा खड़े हैं। गंभीर कंठ से महापुरुष बोल उठे, अरे साला, आत्मघाती होना महापाप है, तुरंत यहां से भाग जाओ। निमाई मर नहीं सका, किंतु उसी दिन उसने निश्चय कर लिया कि वह अब घर लौटकर नहीं जाएगा। तारा माई के मंदिर के आंगन में रहकर दर्शनार्थियों से भिक्षा मांगेगा और इस प्रकार गुजर करते हुए उसके दिन बीत जाएंगे। एक दिन छेपा बाबा पास के किसी स्थान में गए हुए थे। उनके आसन के सामने की धुनी चल ही रही थी। निमाई ने सोचा, इस बीच में धुनी से गांजा की चीलम के लिए आग ले ली जाए। एक टुकड़ा जलता अंगार वह ले ही रहा था, जबकि भीम भैरव मूर्ति छेपा वहां आ पहुंचे और जोर से एक लात उसके पेट पर जमा दी। तत्क्षण वह मूर्छित हो गया। होश होने पर निमाई ने आश्चर्य के साथ देखा कि उसका घातक रोग हर्निया अब नहीं रह गया है। इसके बाद बहुत दिनों तक रहकर वह लौकिक काम काज करता रहा। सेमल के पेड़ के नीचे छेपा सोए हुए हैं। एक खाट को कंधों पर रखे हुए कई आदमी वहां आ पहुंचे। खाट को नीचे करने पर देखा गया कि एक यक्षमा रोगी मृतवत अवस्था में हाँफ रहा है। छेपा बाबा कहने लगे, क्यों जी, इसे इस अवस्था में शमशान में क्यों लाए हो? जीते ही जला दोगे क्या? साले ने पाप बहुत किया है, जीते ही घुल घुल कर मरेगा। रोगी का एक आत्मीय जन सामने आकर कहने लगा, ऐसा क्यों बाबा, इसे तो आपके चरणों में रखने के लिए ही यहां ले आया हूं। बहुत दवा कराई, कोई फल नहीं निकला। अपनी मां की एकमात्र संतान है, दया करके इसे बचा ले बाबा। दूर हो साले, मैं क्या डॉक्टर या वैद्य हूं? मेरे पास क्यों लाया? किंतु भक्तगण भला छोड़ने वाले कब थे। खींचकर छेपा बाबा आसन छोड़कर वहां आ गए। सहसा रोगी के शरीर के ऊपर झुककर दोनों हाथों से उसका गला दबा रखा। क्रुद्ध स्वर में कहने लगे, बोल साला, फिर कभी पाप करेगा? इधर रोगी का दम घुटने के कारण उसके प्राण निकलने निकलने पर हो गए थे। सब लोग आतंकित होकर खाट के समीप दौड़ आए। अंतकाल में क्या छेपा बाबा पर खून करने का अभियोग लगेगा? इस बीच रोगी बेहोश होकर पड़ा हुआ है। उसे मिट्टी पर रखकर महापुरुष बोल उठे, जा साला बच गया।
कुछ क्षणों के बाद ही उसकी बेहोशी दूर हो गई। वह उठ बैठा और सब लोगों से कहने लगा, मुझे बड़े ज़ोर की भूख लगी है। इसी समय यदि कुछ खाने को नहीं मिलेगा तो मैं नहीं बचूँगा। बहुत दिनों से जो रोगी बिछावन पर करवटें भी नहीं बदल सकता था, आज उसे इस तरह उठकर बैठते देख सब लोग आश्चर्य से अवाक हो गए। छेपा बाबा ने कहा, साले को पेट भरकर माँ का प्रसाद खाने के लिए दो, तारा माई की दया से अच्छा हो जाएगा। इसके बाद वह आदमी पूर्णतः निरोग हो गया। एक दिन छेपा अपनी भक्त दल से घिरे हुए सिमल वृक्ष के नीचे बैठे हुए थे। सहसा बोल उठे, जितने दुष्वृत्ति है वह साले बुरी बातों को लेकर आते हैं। कुछ क्षणों के बाद ही देखा गया दो युवक विलायती शराब की बोतलें, एक हड़िया संदेश और वाद्य यंत्र लेकर वहाँ पहुँचे। छेपा बाबा को खिला पिलाकर और संगीत सुनाकर प्रसन्न करना चाहते थे। छेपा एक बार की क्रोध से जल उठे। शमशान से एक जलती लकड़ी ले आए और उसे तुरंत शराब की बोतलों और हांडी को फोड़ डाला। दोनों युवक भयभीत होकर वहाँ से भाग निकले। बाद में मालूम हुआ, डर्बी की घुड़दौड़ का प्रथम पुरस्कार प्राप्त करने की आशा में वे छेपा को प्रसन्न करने के लिए आए हुए थे। अपने अलौकिक योग बल से छेपा बाबा प्राय दूसरों को सचेतन कर देने में सहायता करते थे। एक बार एक जमींदार तारापीठ में पूजा करने आए। पूजा खूब धूमधाम से हो रही थी। द्वारक नदी में स्नान करने तट पर खड़े रहकर जप कर रहे थे। छेपा उस समय जल में प्रवेश कर रहे थे। जप में निरंतर उक्त सज्जन पर जब उनकी दृष्टि गई, वह अपनी हँसी रोक नहीं सके। तंग करने के लिए बार बार नदी का जल उनके ऊपर छिड़कने लगे। जमींदार सज्जन क्रोधित होकर चिल्ला उठे, कौन है यह असभ्य पागल? जप कर रहा हूँ, मुझे अपवित्र कर रहा है। छेपा ने उत्तर दिया, तारा माई के यहाँ आए हो, उनका नाम जप कर रहे हो और मन ही मन मयूर कंपनी के जूते की बात सोच रहे हो। जमींदार सज्जन चौंक उठे। सचमुच बात ऐसी ही थी। कलकत्ता जाकर उक्त कंपनी का एक जोड़ा जूता खरीदने की बात उनके मन में उठी थी।
कौन है अंतर्यामी पुरुष जिसकी दिव्य दृष्टि से वह अपने मन की एक अत्यंत साधारण बात को भी नहीं छिपा सके? मंदिर लौटकर जब उन्होंने पंडों से यह बात कही, तब उन्होंने कहा, यह साधारण पागल नहीं है। तारापीठ के शिवकल्प महापुरुष बामाक्षेपा है। जमींदार सज्जन व्याकुल भाव से पुनः छेपा के दर्शन के लिए दौड़ धूप करने लगे, किंतु उस दिन छेपा का कहीं पता नहीं चला। खिन्न मन से वह कलकत्ता लौट आए। एक दिन छेपा तारा मंदिर के आंगन में बैठे हुए थे। सामने कतिपय दर्शनार्थी शिक्षित सज्जन थे। उनके साथ छेपा कुछ कुछ बातें कर रहे थे। पास में ही एक पत्तल पर तारा माई का प्रसाद रखा हुआ था। छेपा बीच बीच में उस प्रसाद से थोड़ा थोड़ा लेकर खा रहे थे। उनके प्रिय संगी दो तीन कुत्ते भी उस पत्तल पर खाद्य लेकर खा रहे थे। उपस्थित व्यक्तियों में साइंथिया के कतिपय युवक थे, जिन्हें कुत्तों के साथ छेपा बाबा को भोजन करते देखकर बड़ी घृणा हो रही थी। अंतर्यामी छेपा बाबा की दृष्टि से यह बात छिपी नहीं रही। उन युवकों को उन्होंने अपने पास बुलाकर बैठाया। अपने हाथ से उनकी पीठों का स्पर्श कर कहने लगे, बाबू लोग, अब क्या देख रहे हो? युवक दल विस्मय से अवाक हो गया। छेपा बाबा ने मानो सहसा एक जादू कर डाला। उन युवकों ने देखा, तारा माई का प्रसाद भोजी छेपा और उनके सहचर कुत्तों का ही केवल मानव रूप रह गया था और सब जितने दर्शनार्थी सज्जन थे वे सब भिन्न भिन्न आकार में दिख पड़ने लगे। सांप, कुत्ता, बिल्ली इत्यादि नाना विचित्र जीवों के रूप में मानव क्षण भर में परिवर्तित हो गए थे। प्रत्येक की जो अपनी स्वाभाविक वृत्ति थी उसे शक्तिधर महापुरुष ने जंतु और सरीसृप के रूप में परिणत कर दिया। यह कहने की आवश्यकता नहीं कि युवकों की स्वाभाविक दृष्टि क्षण भर में ही फिर लौट आई, किंतु छेपा ने उस दिन उन्हें जो अलौकिक शिक्षा दी उससे उन्हें चैतन्योदय हुए बिना नहीं रहा। छेपा बाबा वाक सिद्ध पुरुष थे। एक बार भी यदि उनके मुंह किसी रोगी के संबंध में कोई बात निकल जाती तो वह रोगी चाहे कैसी भी मरणासन्न क्यों ना हो, उसके संबंध में चिंता करने की कोई बात नहीं रह जाती। और फिर इस रोगी के आरोग्य को लेकर छेपा बाबा को कम परेशानी नहीं उठानी पड़ती।
एक बार तारापीठ का नगेंद्र पंडा छेपा से हटकर बैठा कि उन्हें एक रोगी को निरोग करना ही होगा। रोगी थे एक स्थानीय जमींदार पूर्णचंद्र सरकार। छेपा को पालकी पर चढ़ाकर वहां ले जाया गया। मार्ग में पंडा उन्हें समझाकर कहने लगे, बाबा, आप रोगी के पास पहुंचकर केवल इतना कहेंगे, अरे साला उठ बैठो, तुम्हारा रोग दूर हो गया, आपको और कुछ नहीं करना होगा। छेपा बच्चे की तरह कहने लगे, अच्छा नगेन काका, ऐसा ही कहूंगा, बीच बीच में मुझे सिखाते रहना जिससे मैं भूल ना जाऊं। किंतु जब वह रोगी के घर पहुंचे, वहां उन्होंने बिल्कुल उल्टा काम कर डाला। बोले, नगेन काका, यह साला तो अभी ही, अर्थात इसके बचने की कोई आशा नहीं, अभी अभी इसका देहांत हो जाएगा। इतना कहने के साथ छेपा पालकी पर आकर बैठ गए। रोगी ने भी अपनी अंतिम सांस छोड़ दी। नगेन पंडा बहुत हताश हो गए। रोगी के आत्मीय जन उनके अपने आदमी थे और उन्होंने पंडा से बहुत आग्रह किया था। पंडा ने भी बाबा पर भरोसा करके ही उन्हें आश्वासन दिया था। रास्ते में चलते चलते खिन्न मन से वह छेपा बाबा को कहने लगे, बाबा क्या कर दिया, यहां अब मेरी मान मर्यादा कुछ भी नहीं रह गई। यदि मैं ऐसा जानता तो आपको यहां नहीं लाता। छेपा करुण स्वर में कहने लगे, नगेन काका, रोष नहीं करना, सचमुच मेरा कोई दोष नहीं है। मैंने तो आपकी सिखाई हुई बात को ही कहना चाहा था, किंतु तारामयी आकर मेरे कानों में मानो कहने लगी, छेपा, यह बात तुम बिल्कुल नहीं बोलना, बोल देना फट। मैंने भी ऐसा ही कह दिया। दूसरी ओर इस वाक सिद्ध महापुरुष का एक एक अहैतुक आशीर्वाद भी भक्तों को कम आश्चर्यचकित नहीं करता था। एक बार एक युवती अपने पिता के साथ तारापीठ और तारापीठ के भैरव छेपा बाबा का दर्शन करने आई। उनका घर रामपुर हाट में था। शुद्ध मन एवं पवित्र भाव से वह कुछ खीर तैयार करके लाई थी। प्रणाम करके भक्ति भाव से उसने बाबा को खीर भेंट की। छेपा ने अत्यंत प्रसन्न होकर आशीर्वाद देते हुए कहा, बहुत अच्छा मां, बहुत अच्छा, तुम्हें धन और पुत्र का सौभाग्य प्राप्त होगा।
उनके वचन को सुनते ही युवती रोने लगी। युगल नेत्रों से अविरल अश्रुधारा बहने लगी। छेपा ने घबराकर भक्तों से पूछा, अरे, यह रोती क्यों है? बाबा, आपने उसे धनपुत्र से लक्ष्मीवान होने का आशीर्वाद दिया है, किंतु वह तो विधवा है। उसे पुत्र होने की आवासा कहाँ रह गई? माँ, रो मत, मैंने जो कुछ कहा है सब होगा। तारा माई ने मुझसे कहा है, तुम्हें पुत्र होगा, एक नहीं अनेक। छेपा का वचन सफल हुए बिना रहा। कई वर्षों के बाद एक धनवान वणिक ने वैष्णव मतानुसार उस युवती से विवाह कर लिया। संतान एवं धन वैभव सब कुछ से वह सौभाग्यवती हुई। दरभंगा के महाराजा एक बार तारापीठ आकर बाबा के शरणापन्न हुए। महाराज को कोई पुत्र नहीं था, इसलिए महापुरुष का आशीर्वाद लेने आए थे। महाराज के साथ सिपाही, पंडित और ठाठ बाट देखकर छेपा ने कहा, नगेन काका, ये सब कौन है? ये दरभंगा के महाराज हैं। आपके प्रति इनकी बड़ी भक्ति है, इसलिए दर्शनार्थ आए हैं। यह कैसी बात है? मैं शमशान का भिक्षुक, साधारण मनुष्य, मेरे यहां राजा महाराजों का क्या काम? तब तो मुझे यहां से हट जाना पड़ेगा। सब लोगों की सलाह हुई कि महाराजा साधारण वेश में अकेले छेपा का दर्शन करने आए। महाराजा ने ऐसा ही किया। बाबा के आशीर्वाद से उनकी मनोकामना पूर्ण हुई। बाद में चलकर उन्हें पुत्र लाभ हुआ। छेपा कहा करते, बाबू, मैं शास्त्र पुराण कुछ नहीं जानता, केवल तारा माई के भरोसे ही मेरा सारा कारबार चलता है। सचमुच बात ऐसी ही थी। छेपा की समस्त सत्ता के साथ उनकी तारा माई आद्या शक्ति मानो ओत प्रोत हो गई। उनका सब कुछ उस समय एक अखंड चैतन्य से युक्त हो गया था। एक दिन अपने मन की मौज में आकर छेपा तारा माई की पूजा के लिए आ बैठे, किंतु पूजा के लिए उनका उपचार उपकरण कहाँ? शास्त्र सम्मत रीति से पूजा होनी चाहिए, यह तो उन्होंने किसी दिन माना ही नहीं। एक एक दिन भावोन्मत्त अवस्था में वह मंदिर में तारा माई के विग्रह के समीप पूजा के लिए जाकर बैठते। उनके अगल बगल उत्कंठित भक्त और दर्शनार्थी खड़े रहते और खड़े रहते प्रसाद लोभी अनुचर कुत्ते।
छेपा की पूजा में आसन शुद्धि एवं शरीर शुद्धि की कोई आवश्यकता नहीं। मंत्र पाठ एवं उत्सर्ग भी निरर्थक। असल उपचार उनके मुख से बार बार तारा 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 नाम का उच्चारण और भाव विहल प्रार्थना। कांपते हुए हाथों से वह बेलपत्र और फूल लेकर अंजलि देते और कहते, यह बेलपत्र लो माँ, यह अन्न लो, यह जल लो, यह फूल चंदन और बलि लो। अपनी मर्ज़ी के अनुसार मनमानी ढंग से पूजा समाप्त करते। यह देवी की पूजा नहीं थी। यह मानो माँ के ऊपर उसकी संतान के सहज अधिकार की एक बाल्य लीला थी। बाहर की वस्तु अवस्तु क्रिया प्रतिक्रिया की ओर दृष्टि देना इन आत्मसमाहित ब्रह्मज्ञ पुरुष के लिए किसी दिन भी संभव नहीं हुआ। इसकी आवश्यकता भी नहीं होती। मंदिर में वृक्ष के नीचे और शमशान में सर्वबंधन मुक्त छेपा दिगंबर के रूप में सब लोगों के सामने पड़े रहते। कोई व्यक्ति इस संबंध में यदि कुछ कहता तो उत्तर देते, मेरे पिता नंगा, मां नंगी, मुझे भी तो वैसा ही अभ्यास करना चाहिए। इसके सिवा मैं तो लोगों के बीच नहीं रहता हूं, अपनी मां के साथ मां के शमशान में, फिर मुझे किसका भय है? तंत्र सिद्ध महाशक्तिधर साधक के रूप में बामाक्षेपा का सुयस इस समय तक चारों ओर फैल गया था। तारापीठ की पुण्य भूमि में असंख्य मुक्तिकामी शक्ति साधक एवं दर्शनार्थी आने लग गए थे। इनमें बहुत लोगों को छेपा का बाह्य रूप कठोर प्रतीत होता था। उनकी भीम भैरव मूर्ति और आचार विचारहीन बाह्य रूप स्वभावतः कुछ लोगों के लिए भित्तिजनक था। कारण, गांजा के धूम मंडल के बीच से वास्तविक ब्रह्मज्ञानी बामाक्षेपा को पहचान लेने की शक्ति या सौभाग्य बहुत कम लोगों को प्राप्त होता था। अपनी चतुर्दिक के दुर्भेद्य आवरण द्वारा छेपा अवांछित आगंतुकों से आत्मरक्षा करने में समर्थ होते थे। अपनी अंतरसत्ता की गंभीरता में, एकांत आनंद में वह भरपूर रहा करते थे। संपूर्ण रूप में आत्मसमर्पण करके जो साधक उनके चरणों में पड़े रहते थे, केवल उन्हीं को शक्ति साधन का गूढ़तम पथ निर्देश मिलने का सौभाग्य प्राप्त होता था। समसामयिक बंगाल के विशिष्ट शक्ति साधकों में ऐसे लोग विरल थे जिन्होंने तारापीठ के पंचमुंडी आसन पर बैठकर सिद्धि मार्ग के लिए पाथेय संचय न किया हो और उदार हृदय छेपा का आश्रय ग्रहण करके अपने को कृतार्थ न किया हो।
तंत्र सिद्ध महापुरुष स्वामी निगमानंद ने इस तारापीठ के शमशान में आकर छेपा की शरण ली थी और उनकी कृपा से ही वह इष्ट देवी का साक्षात लाभ करने में समर्थ हुए थे। ज्ञात एवं अज्ञात और भी बहुत से तंत्र साधकों ने छेपा के निर्देश में महाशक्ति की आराधना करके सिद्धि प्राप्त की थी। कौल मार्ग की दुसाध्य तपस्या में उत्तीर्ण होकर छेपा एक महान ब्रह्मज्ञानी बन गए थे। उन्होंने जैसी विपुल योग विभूति एवं अध्यात्म शक्ति प्राप्त की थी, उसकी तुलना क्वचित ही देखी जाती है। किंतु इस अमित अध्यात्म शक्ति को छेपा अति सहज एवं स्वाभाविक रूप में चिरकाल धारण किए हुए घूमते रहे। 1911 ईस्वी का महीना, चारों ओर अविराम वर्षा हो रही है। इन दिनों छेपा रह रहकर समाधिस्थ हो जाते हैं। एक दिन अहोरात्रि समाधि से जागृत होकर उन्होंने अपने भक्तों को बुलाकर कहा, देखो भाई, मोक्षदानंद बाबा की जहां समाधि है वही मेरी देह की भी समाधि देना। भक्तगण उनके आसन्न वियोग से कातर हो उठे। छेपा बाबा की शारीरिक अवस्था क्रमशः खराब हो रही है। इसके बाद श्रावण की दूसरी तारीख की रात में सब लोग अत्यंत उद्विग्न हो उठे। बाबा के भक्त सेवक एवं सहचर स्वान दल सबके चेहरे पर विषाद की मलिन छाया। छेपा अंतिम बार तारा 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 की ध्वनि द्वारा सबको चकित करते हुए समाधिस्थ हो गए। यह समाधि ही उनकी महासमाधि थी। आधी शताब्दी से अधिक तक शक्ति साधना की शिखा को वशिष्ठ देव के आसन पर प्रज्वलित रखने के बाद बामाक्षेपा की मर्त लीला उस दिन समाप्त हो गई। आशा करता हूं कि आपको यह जीवनी बहुत पसंद आई होगी और कभी जीवन में आपको मौका मिले तो आप तारापीठ अवश्य जाइएगा। और पूरी जीवनी अगर आप लोगों ने सुना है तो उसमें दो तीन संतों के बारे में बताया गया है, उनकी समाधि है वहाँ पे, तो आप जाके उनका दर्शन अवश्य करें। कोई मनोकामना है आपकी, कुछ मन में इच्छा है तो जाके वहाँ पे प्रार्थना करें भगवान से, बामाक्षेपा जी से, उनके गुरु से। और अगर आप लोगों को बहुत अच्छा लगा जीवनी तो हमेशा की तरह मैं यही बोलूँगा कि अगर आपके पास कुछ समय है तो इसे लोगों से शेयर करें। कहीं भी आप बैठते हैं अपने परिवारों के बीच में तो कुछ कुछ घटनाएं जो इसमें दी गई है उनके बारे में चर्चा करें।
और मैं कोशिश करूंगा कि बामाक्षेपा जी के जो गुरु थे और उनके जो शिष्य थे, अगर उनकी जीवनी मुझे प्राप्त होती है तो वो वो भी मैं आप सबों के सामने लाऊंगा। और डिस्क्रिप्शन में कुछ लिंक दिए गए हैं, आप उन्हें अवश्य देखें। और अगर आप हमें सहयोग देना चाहते हैं तो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जय तारा।